वर्तमान मे कौन क्या है 2024। साथियों, Current Affairs का एक बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है जिससे हर एग्जाम में आपसे क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। आज के इस क्लास में 2024 के अभी तक जो नए-नए बदलाव किए गए हैं, मैंने उन क्वेश्चनों को इस क्लास में ऐड कर दिया है। इससे बाहर क्वेश्चंस आपके पेपर में नहीं पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चंस आपके UP police, SSC GD, MTS, CGL, CHSL, CPO, BSSC, BPSC, Bihar police, railway, ALP technician, NTPC group D, UPSC, PCS, patwari, कोई भी स्टेट लेवल की एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम्स में क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो आज का ये क्लास आपको शुरू से अंत तक देख लेना है ताकि ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाए और जो जो नए नए बदलाव हुए हैं वो सारी जानकारी आप तक पहुंच सके। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study 2.0 YouTube channel पर। तो आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई के नए अध्यक्ष बने हैं। तो ध्यान से देखिए, वर्तमान में सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन है या फिर केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष अभी हाल ही में कौन बने हैं, याद रखिएगा राहुल सिंह जी। ठीक है, ये राहुल सिंह जी हैं जो अभी हाल ही में सीबीएसई के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ आपका ऑप्शन नंबर ए। सीबीएसई का फुल फॉर्म आप सभी को पता होगा, central board of secondary education, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी एनसीएससी के नए अध्यक्ष बने हैं। तो ध्यान से देखिएगा, एनसीएससी यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष अभी कौन बनाए गए हैं, तो याद रखना है किशोर मकवाना जी। ये किशोर मकवाना जी हैं जो कि अभी हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग में नए सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो देखिए, केंद्रीय सतर्कता आयोग में नए सतर्कता आयुक्त के रूप में ए एस राजीव जी को नियुक्त किया गया है। राइट आंसर होगा option number A, A S Rajeev. Next question है, कौन व्यक्ति हाल ही में प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बने हैं। तो देखिए, वर्तमान में प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन है, आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो याद रखना, प्रसार भारती के नए अध्यक्ष अभी कौन बनाए गए हैं, तो करेक्ट आंसर होगा नवनीत सहगल जी। नवनीत सहगल जो कि अभी हाल ही में प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष बने हैं। तो देखिए, भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष अभी कौन बने हैं, तो देवेंद्र झाझरिया। देवेंद्र झाझरिया जो कि भारत के एक पूर्व भाला फेंक खिलाड़ी हैं, जिनको अभी भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन पूर्व न्यायाधीश भारत के नए लोकपाल अध्यक्ष बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, भारत के नए लोकपाल अभी कौन बने हैं? तो ए एम खानविलकर, याद रखना, जो कि भारत के दूसरे नंबर के लोकपाल हैं। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन दो व्यक्तियों को नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भाई भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? तो एक तो ज्ञानेश कुमार जी को, ये हैं ज्ञानेश कुमार जी, और एक हैं सुखवीर संधू जी। ठीक है, तो करेक्ट आएगा option number C, Gyanesh Kumar और सुखवीर संधू जी को अभी हाल ही में भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है, ये आपको याद रखना है। देखिए अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में आईआरसीटीसी के नए चेयरमैन व प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो ध्यान से देखिए, आईआरसीटीसी के नए चेयरमैन व प्रबंध निर्देशक के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? तो संजय कुमार जैन जी को। करेक्ट आएगा option number A, Sanjay Kumar Jain. Next है, कौन व्यक्ति वर्ष 2024-25 के लिए the Institute of Chartered Accountants of India यानी आईसीएआई के नए अध्यक्ष बने हैं? तो आईसीएआई के नए अध्यक्ष रंजीत कुमार अग्रवाल जी को बनाया गया है। तो करेक्ट आंसर होगा option number C, Ranjit Kumar Agarwal. Next है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय थल सेना के नए उप प्रमुख बने हैं? तो भारतीय थल सेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी जी। ये है लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, जो कि अभी भारतीय थल सेना के नए उप प्रमुख बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है? तो भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो Preeti Rajak. Option number D correct answer हो जाएगा, प्रीति रजक, याद रखना। हाल ही में चंपई सोरेन भारत के किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो देखिए चंपई सोरेन की बात करें तो ये झारखंड राज्य के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, झारखंड। कौन व्यक्ति हाल ही में telecom regulatory authority of India यानी ट्राई, ट्राई के नए चेयरमैन बने हैं? तो देखिए वर्तमान में ट्राई के चेयरमैन कौन है? तो Anil Kumar Lahoti ji. Option number C Anil Kumar Lahoti यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ बने हैं? तो ध्यान से देखिएगा, पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ कौन बने हैं? तो Jagrit Kotecha. Option number B Jagrit Kotecha यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी के नए महानिर्देशक बने हैं? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, एसएसबी के नए महानिर्देशक कौन बने हैं? तो दलजीत सिंह चौधरी जी। ठीक है, ये हैं दलजीत सिंह चौधरी जो कि अभी एसएसबी के नए महानिर्देशक बने हैं, ऑप्शन नंबर डी।
कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय नौसेना संचालन के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए, भारतीय नौसेना संचालन के नए महानिदेशक के रूप में ए एन प्रमोद जी को नियुक्त किया गया है। तो करेक्ट आएगा option number B, A N Pramod. Next question है, हाल ही में कौन प्रथम भारतीय व्यक्ति बिम्स्टेक के नए महासचिव बने हैं? यानी बिम्स्टेक के महासचिव बनने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो भाई ये हैं Indira Mani Pandey ji. Option number C correct answer हो जाएगा, इंदिरा मणि पांडे। हाल ही में कौन महाराष्ट्र राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? यानी महाराष्ट्र राज्य की पहली महिला डीजीपी कौन बनी है? तो देखिए करेक्ट आएगा Rashmi Shukla. Option number D Rashmi Shukla correct होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में अरिंदम बागची के स्थान पर विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं? तो अरिंदम बागची पहले विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता थे और उनका जगह अभी किन्होंने लिया है? तो रणधीर जायसवाल जी ने। याद रखिए रणधीर जायसवाल जो कि विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में सुप्रीम कोर्ट कानूनी सेवा समिति के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए सुप्रीम कोर्ट कानूनी सेवा समिति के नए अध्यक्ष अभी कौन बनाए गए हैं? तो justice B R Gavai. Option number C justice B R Gavai correct हो जाएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष व प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो देखिए पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष व प्रबंध निर्देशक अभी कौन बनाए गए हैं? तो रविंद्र कुमार त्यागी जी। ठीक है, ये हैं रविंद्र कुमार त्यागी जो कि पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष व प्रबंध निर्देशक बने हैं। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे संदीप नैथानी के स्थान पर भारतीय नौसेना के नए चीफ ऑफ मटेरियल के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों संदीप नैथानी के स्थान पर भारतीय नौसेना के नए चीफ ऑफ मटेरियल यानी वर्तमान में भारत के या भारतीय नौसेना के चीफ ऑफ मटेरियल कौन है? तो याद रखिए किरण देशमुख जी। ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा किरण देशमुख। अगला है, भारत सरकार ने किसे सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया है? तो ध्यान से देखिएगा, सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? तो अरविंद पनगड़िया जी को। Option number B Arvind Panagariya यहाँ करेक्ट आंसर होगा। हाल ही में किसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की नई मानव संसाधन निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की नई मानव संसाधन निर्देशक के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? तो रश्मि गोविल जी को। Option number A correct answer हो जाएगा रश्मि गोविल। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी आईटीबीपी के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी के नए महानिदेशक अभी कौन बने हैं? तो याद रखिए राहुल रसगोत्रा जी। यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा Rahul Rasgotra, option number C.
नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया है? तो साथियों सीआरपीएफ, सीआरपीएफ का नया महानिदेशक अनिश दयाल सिंह जी को याद रखना, अनिश दयाल सिंह जी जो कि अभी सीआरपीएफ के वर्तमान में महानिदेशक हैं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, ठीक है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ, सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख बनी है। तो देखिए सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो नीना सिंह। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, ये है नीना सिंह जी जो कि सीआईएसएफ की प्रथम महिला प्रमुख बनी है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में एलआईसी के नए मुख्य जोखिम अधिकारी बने हैं? तो देखिए एलआईसी के नए मुख्य जोखिम अधिकारी के रूप में एस सुंदर कृष्णन जी को नियुक्त किया गया है। Option number C correct answer हो जाएगा। अगला है, हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ यानी ITTF international table tennis federation की गवर्निंग बोर्ड में पहली भारतीय सदस्य बनी है? तो देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की गवर्निंग बोर्ड में पहली भारतीय सदस्य कौन बनी है? तो Bita Dani. Option number C correct answer हो जाएगा, बीटा दानी। फिक्की के वर्ष 2023-24 के लिए नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भाई फिक्की के वर्ष 23-24 के लिए नए अध्यक्ष अभी कौन बनाए गए हैं? तो याद रखना अनिश शाह। फिक्की का फुल फॉर्म आप सभी को पता होगा, federation of Indian chambers of commerce and industry होता है। आगे देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सियाचिन पर तैनात होने वाली प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी बनी है? तो साथियों सियाचिन पर तैनात होने वाली प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो के गीतिका कौल यानी captain Geetika Kaul, option number C. आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक बनी है? तो भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक कंचन देवी जी को बनाया गया है। Option number B Kanchan Devi correct answer हो जाएगा। हाल ही में कौन संजीव कपूर के स्थान पर भारतीय वायुसेना मुख्यालय के नए महानिदेशक बने हैं? तो संजीव कपूर के स्थान पर भारतीय वायुसेना मुख्यालय के नए महासचिव या महानिदेशक कौन बने हैं? तो मकरंद रनाडे। करेक्ट आएगा option number D Makarand Ranade, याद रखना। हाल ही में कौन भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप बनी है? तो भाई याद रखिएगा भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप कौन बनी है? तो Manisha Padhi ji. Option number B correct answer हो जाएगा मनीषा पाढ़ी, याद रखिएगा सभी। आगे देखिए नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के संयुक्त निर्देशक बने हैं? तो वर्तमान में सीबीआई के संयुक्त निर्देशक यानी ज्वाइंट डायरेक्टर कौन है? तो B Chandrashekhar ji. Option number A correct हो जाएगा। हाल ही में किसे भारत के नए महासर्वेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भारत के नए महासर्वेक्षक के रूप में हितेश मकवाना जी को नियुक्त किया गया है। Option number D correct answer हो जाएगा। हाल ही में कौन भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं? तो भाई भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? याद रखिए Hiralal Samariya ji. Option number C correct होगा, हीरालाल सामरिया। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक यानी ईडी बने हैं? तो आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक कौन बने हैं? तो Manoranjan Mishra ji, option number D. अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? तो एसबीआई के नए ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी को बनाया गया है। Option number B M S Dhoni, याद रखिएगा। अगला है, हरियाणा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए हरियाणा के नए मुख्यमंत्री के रूप में नायब सैनी जी को नियुक्त किया गया है। तो option number A Nayab Saini यहाँ पर आपका करेक्ट होगा, जो कि वर्तमान में हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। आज के क्लास का अंतिम क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय बैंक संघ यानी आईबीए के नए चेयरमैन बने हैं? तो देखिए भारतीय बैंक संघ के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो MV Rao, option number D correct answer हो जाएगा। साथियों ये जनवरी 2024 से अभी मार्च 2024 तक जितने भी बदलाव हुए थे वो सारे क्वेश्चंस मैंने आज के इस क्लास में ऐड कर दिया था। मैंने केवल वही क्वेश्चंस लिया था जो अभी हाल ही में चेंजेस हुए हैं, बदलाव हुए हैं। तो साथियों ये क्लास आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्लास अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना और इस क्लास को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि साथियों आप क्लास शेयर करते हैं तो दूसरों का भला करते हैं, जो दूसरों का भला करता है उसके साथ भी हमेशा भला होता है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।